हेलो दोस्तों नमस्कार। तो कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel sharma reasoning classes के अंदर। <clears throat> दोस्तों आप लोगों को काफ़ी दिनों से नई भर्ती का इंतज़ार होगा कि नई भर्ती कब आए, नई वैकेंसी कब आए और कब हम लोग जो है वो नई भर्ती के फॉर्म भरवाएं। तो आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है दोस्तों कि एक नई भर्ती की यहाँ पे घोषणा हुई है, उसे मंजूरी भी मिली है। नई भर्ती परीक्षा को लेकर के आज सबसे बड़ा जो अपडेट है वो यहाँ पे आया है। अब जो है ये जो भर्ती है वो 2013 से नहीं आई है, अब 2013 के बाद जस्ट अब ये भर्ती आएगी। तो ये जो न्यूज़ है वो काफ़ी स्पेशल और काफ़ी गुड न्यूज़ है, ठीक है ना। तो कौन सी भर्ती है, कैसे उसमें सिलेक्शन होगा, क्या कुछ प्रोसेस प्रक्रिया रहेगी, वो सारा सारा आपने आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को दोस्तों बिल्कुल लास्ट तक जरूर देखना और वन बाय वन अपनी सारी जानकारी इसके अंदर डिस्कस करेंगे। फिर भी आपका कोई डाउट या क्वेरी रहती है इस भर्ती से रिलेटेड या किसी भी अन्य भर्ती परीक्षा से रिलेटेड, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट ड्रॉप कर दीजिएगा, आपके सारे कमेंट्स का रिप्लाई आपको मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे सबसे पहली जो हेडिंग है वो है 2013 के बाद, यानी कि 2013 के बाद ये भर्ती अब आने वाली है। क्या भर्ती है? पीटीआई ग्रेड सेकंड के 461 पदों पर अब आरपीएससी कराएगी भर्ती परीक्षा। पोस्ट है दोस्तों पीटीआई, टोटल पद जो है वो है 461 और जो परीक्षा कौन करवा रहा है इन यहाँ पे जो परीक्षा करवाएगा वो बोर्ड है आरपीएससी, ठीक है ना। आरपीएससी बोर्ड यहाँ पे परीक्षा करवाने वाला है। यहाँ पे बताया गया राजस्थान लोक सेवा आयोग निकट भविष्य में पीटीआई ग्रेड सेकंड के 461 पदों पर भर्ती कराएगी। सरकार की हरी झंडी मिलने के बाद 2013 के बाद आयोग पीटीआई ग्रेड सेकंड की भर्ती कराएगा। माना जा रहा है कि आयोग अभ्यर्थना मिलने पर शीघ्र ही इसका विज्ञापन जारी कर सकता है। यानी कि दोस्तों इसके ऊपर जैसे ही गवर्नमेंट की स्टाम्प लग जाती है तो आपके पास जो इसकी जो विज्ञप्ति है टोटल वो आपके पास जल्द ही यहाँ पे जारी हो जाएगी, ठीक है ना। प्रारंभिक पीटीआई पदों की भर्ती आरपीएससी ही कराता रहा है। 2008 में पीटीआई ग्रेड सेकंड व थर्ड के चार सौ सतासठ पद, 2011 में ग्रेड सेकंड व थर्ड के पंद्रह सौ सत्तासी पद और 2013 में ग्रेड सेकंड और थर्ड के तीन हजार आठ सौ निन्यानवे पदों पर आयोग ने भर्ती परीक्षाएं कराई थी। लेकिन 2013 के बाद छत्तीस सौ पे ग्रेड तक की भर्ती परीक्षा आयोग की बजाय राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड को दे दी गई, यानी कि rsmssb को दे दी गई थी, ठीक है ना। लेकिन अब फिर से ये जो कमान है ये आरपीएससी ने संभाल ली है। ऐसे में ग्रेड थर्ड की पीटीआई भर्ती कर्मचारी चयन बोर्ड कराएगा, जबकि आयोग के खाते में अब ग्रेड सेकंड की भर्ती रहेगी। तो दोस्तों मोटा मोटी बात यह है कि अब आपको जो इसके अंदर पीटीआई में एलिजिबल है वो 2013 के बाद जो भर्ती नहीं आई थी, तो अब उनके लिए गुड न्यूज़ है कि जो पीटीआई में एलिजिबल है वो इसके अंदर आप फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों सिलेक्शन किसको मिलेगा, क्या कुछ बताया गया, तो इसमें है कि शिक्षा विभाग की ओर से आयोग की अभ्यर्थना मिलने जा रहा है। इन पदों के लिए आपके पास होनी चाहिए B P E D, BPED होनी चाहिए। एक होती है बीएड, आपके पास होनी चाहिए बीपीएड, बीपीएड यानी कि फिजिकल एजुकेशन की जो डिग्री होती है वो, ठीक है ना। तो बीपीएड डिग्री धारक जो भी है उनको आवेदन करने का मौका मिलेगा, ठीक है ना।
अब आयोग को आठ साल के बाद में ये भर्ती मिलने जा रही है। बिल्कुल दोस्तों, क्योंकि 2013 के बाद अब 2022 चल रहा है तो आठ साल तो हो ही गए हैं, ठीक है ना। 2013 से 2022 तक आठ साल हो गए हैं, तो आठ साल के बाद ये जो है भर्ती परीक्षा कराने का मौका यहाँ पे मिल रहा है। तो जिस किसी की भी बीपीएड है और जिसको अभी तक कोई जॉब नहीं मिली है, तो ये जो भर्ती आएगी ना चार सौ इकसठ पदों पे, ये शानदार भर्ती है। तो आप लोग इसके अंदर अपना नामांकन करा देना, अपना रजिस्ट्रेशन करवा देना, अप्लाई आप कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो ये था आज का अपडेट। अच्छी न्यूज़ है इसलिए वीडियो को लाइक कर दो, सभी लोगों तक वीडियो को शेयर कर दो ताकि कोई बीपीएड वाला अगर वीडियो देखे तो वो इसके अंदर अप्लाई कर दे, ठीक है। और जो लोग चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लो। कोई भी डाउट हो क्वेरी हो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लो। इसके अलावा हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और मेरा नंबर आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और कोई भी अगर गवर्नमेंट exams की आप तैयारी कर रहे हो तो चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट है, आप लोग वहां से जाकर के वीडियोस को देख सकते हो और अपनी तैयारी को और बेहतर बना सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।